नमस्कार, मैं doctor Triveni Dhaka Manipal hospital Jaipur में burns and plastic surgery department में कंसल्टेंट पद पर कार्यरत हूँ। चौबीस अक्टूबर को दीपावली का पर्व है। दीपावली रोशनी का पर्व है। इस समय दिवाली बर्न्स की काफ़ी समस्याएं होती हैं। इस संदर्भ में मैं आपसे कुछ बातें साझा करना चाहती हूँ। दिवाली के समय खास तौर पर पूजा की तैयारी के समय भारतीय महिलाएं ज़्यादातर साड़ी, लहंगा या सूट पहनती हैं। इस समय इन बातों का ध्यान रखें कि साड़ी का पल्लू, सूट या लहंगे का दुपट्टा खुला ना रहे, उसे कृपया पिनअप करके रखें और दीप प्रज्वलित करते समय दियों को दिया स्टैंड या कैंडल को कैंडल स्टैंड में रखें, उन्हें ज़मीन पर ना रखें। ज़मीन पर रखे दिए से वस्त्र जल्दी आग पकड़ लेते हैं। इसके बाद दिवाली में पटाखे जलाने का प्रचलन है। जब भी पटाखे चलाएं तो कुछ बातों का ध्यान रखें। हमेशा सूती वस्त्र पहनें और जो कि लंबे या लहराते ना हों। खुले मैदान का चयन करें जिसमें आप पटाखे जलाएं। बच्चे हमेशा बड़ों की निगरानी में पटाखे जलाएं और पटाखे जलाने वाली जगह पर एक बाल्टी पानी भर के ज़रूर रखें। पटाखे जलाने के लिए इस्तेमाल माचिस की बजाय लंबी मोमबत्ती का करें। दूर से पटाखे जलाएं और पटाखे जलाकर तुरंत दूरी कायम कर लें। पटाखे कभी भी हाथ में ना जलाएं। हाथ में पटाखे जलाने से अगर पटाखा फट जाता है तो हाथ एवं चेहरे या आंखों को नुकसान पहुंच सकता है। हमेशा बड़ों की निगरानी में अच्छे से सारी बातों का एहतियात रखते हुए पटाखे जलाएं। अगर आप सारी सावधानी बरतने के बाद भी कोई हादसा हो जाता है तो हमेशा जलने पर घर पे घरेलू नुस्खे ना इस्तेमाल करें, जैसे कोलगेट लगाना या मेहंदी लगाना या कुछ और चीज़ लगाना। सबसे सादा इलाज घर पे करें, जिसमें जैसे कि आपको कहा था कि पानी की बाल्टी भर के रखें, तो जो हिस्सा आपका शरीर का अंग जल गया है उसे तुरंत बाल्टी में डुबोएं और कम से कम आधे घंटे तक यह प्रक्रिया करें। इसमें पानी की बाल्टी का पानी बदलते रहें। इसे मैं एक उदाहरण से समझाना चाहूँगी। चूँकि।